इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन में car x street गेम खेलना चाहते हैं और जब आप उसे ओपन करते हैं, ओपन होने के बाद वो लोडिंग लेता है थोड़ा सा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लोडिंग लेता है इस तरीके से और आपको इस तरीके से एरर आ जाता है, chain operation failed because dependent operation failed. और आप यहाँ पर जब क्लिक करते हैं तो गेम ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको एक प्रूफ दिखाऊंगा जो गूगल सर्च पे मुझे मिला है, तो जल्दी से दिखा देता हूँ। तो ये मैंने गूगल सर्च किया था, यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, only selected countries can download the game on the Play Store और the App Store. What is this? These countries include Russia, Ukraine and Belarus. Car Technologies LLC is ruling out the game to other countries. यानी कि हर कंट्री में ये लॉन्च नहीं हुआ है, अवेलेबल नहीं हुआ है। रशिया, यूक्रेन एंड बेलारूस इन्हीं कंट्री में अभी ये लॉन्च हुआ है, इस वजह से वो आपको सर्वर एरर आ रहा है। लेकिन बहुत से लोग गेम डाउनलोड कर लेते हैं, कहाँ से? बाहर से डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है, वो गूगल से डाउनलोड कर लेते हैं। अगर आप प्ले स्टोर में सर्च करेंगे तो आपको ये गेम नहीं मिलेगा, बट एक तरीका है, आप इसे प्ले स्टोर में भी ढूंढ सकते हैं। बस आपको यहाँ पर देखिए सर्च करना है car x street और आगे लिख देना है प्ले स्टोर, इस तरीके से लिख के सर्च कर देना है। यहाँ पर आपको ये दिख जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको लिख कर आएगा this item isn't available in your country, क्योंकि ये तीन कंट्री में ही अवेलेबल है इसलिए ये इस तरीके से एरर आ रहा है। बट बहुत से लोग गूगल से डाउनलोड कर लेते हैं इसलिए वो इसे ओपन कर पाते हैं, ठीक है। तो कुछ दिन बाद ऑटोमेटिक ये आपके, आपकी कंट्री में लॉन्च हो जाएगा, अभी लॉन्च नहीं हुआ है, उसके बाद आप इसे खेल पाएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।